हाई फ्रेंड्स आज हम लोग एक्टिव इंकम और पैसिव इंकम के बारे में जानेंगे और इन दोनों के बीच फर्क भी समझनी की कोशिस करेंगे पैसिव इंकम का क्या एक्स्ट्रा बेनिफिट है वो भी जानने की कोशिस करेंगे तो आईए शुरू करते हैं Active income क्या होता है ऐसा income जो पाने के लिए मुझे actively participate करना पड़ा था कोई भी income जैसे कि मैं regular उसमें participate करता हूँ regular अपना योगदान देता हूँ और उससे मुझे salary या कोई income मिलता है on the basis of my participation ऐसा income active income कहा जाता है जबकि passive income में ऐसा नहीं होता है passive income में आपको काम तो करना पड़ता है एक बार आपने काम कर लिए उसके बाद regular basis पे वहाँ से आपको पैसा मिलना सुरू हो जाता है इस तरीके का income passive income के नाम पे जाना जाता है कुछ example ले ले लेते हैं जैसे कि ये दोनो income समझने में और आसानी रहेगी जैसे कि आप कोई company में job कर रहे है तो आप हर रोज punch करते हैं attendance लगता है आपका और फिर आपको salary मिल जाता है तो आप actively वहाँ पे participate करते हैं काम करते हैं आपको salary मिलता है या तो कोई shop है जो कि आप खुद manage करते हैं आप खुद बैठते हैं वहाँ पे अपना product sale करते हैं और आपको उससे कुछ मुनाफ़ा हो जाता है तो इस तरीके की income को हम लोग active income कहेंगे जबकि passive income का भी बहुत example है और उसका अलग-अलग benefit भी है तो वो समझ लेते हैं जैसे कि वही shop अगर आपने rent पे चढ़ा दिये और आपको हर महिने rent मिल जाता है तो इसमें आपको कुछ करना नहीं है जस्ट मंत के end पे आपको rent का पैसा लेना है या तो आपके पास कोई खाली घड़ है जो आपने rent पे चढ़ा दिये है और मंत के end पे आपको पैसा मिल रहा है तो इस तरीके का income, passive income कहलाता है आपका कोई खुद का छोटा business भी हो सकता है जहाँ पे 3-4 employee है वो लोग खुद से वो काम कर लेते हैं आप से production report देखते हैं income calculate कर लेते हैं तो इस तरीके का business भी passive income के अंदर ही आ जाता है और कुछ example ले ले लेते हैं इसे एक YouTube channel है जहाँ पे आपने एक दफ़ा वीडियो पोस्ट कर दिये और आप अभी मज़ा कर रहे हैं आप सो रहे हैं आप कुछ भी कर रहे हैं और आपका YouTube channel में views आ रहे हैं जिसके बिना पे आपको पैसा मिल जाता है तो ये भी एक passive income ही है या तो आपने पैसा stocks में लगाया है bonds में लगाया है जहाँ पे आपका पैसा regular growth हो रहा है तो ये जो growth आ रहा है ये भी passive income कहलाता है और कुछ intellectual property से आपको royalties मिल जाता है जैसे कि आपके music है खुद का script है या कुछ patent है जहाँ से आपको royalties मिलते हैं तो ऐसे income को passive income कहा जा सकता है तो अब इसका benefit क्या है थोड़ा समझ लेते हैं passive income का passive income जब आप generate करना सुरू कर देते हैं तो एक regular stream of income आता रहता है आपका खुद का active participation के बिना और अगर ये पैसा आपका family का monthly जो need से वो पूरा कर दे तो आप एक अलग stage पे चले जाते हैं जिस stage को financial literacy में financial freedom कहा जाता है तो जब आप financial freedom तक पहुँच जाते हैं तब आपको कोई चिंता नहीं रहता है कि मुझे actively काम करना ही है तभी मेरा family खुस रहेगा तभी मेरा family का जो need से वो पूरा हो पाएगा तो इस stage में जाके आप एक अलग सुकुन महसूस कर सकते हैं और happily participate कर सकते हैं अपना active managed कोई भी काम पे पहले आप boss के डर पे काम करते थे अभी जब आप financial freedom हो गया हैं तो आप happily participate कर सकते हैं उस काम पे और इससे एक आपका काम पे quality भी अच्छा होता रहता है तो मेरा इस वेडियो का उद्दे से यही था कि आप लोग भी अपने हिसाब से passive income generate करें और happily life को enjoy करें Thank you very much